आपको भी क्या वेट लॉस करना है? आपको भी एक HEALTHY MIND चाहिए, एक HEALTHY BODY चाहिए और एक हेल्दी लाइफस्टाइल चाहिए। तो जी हाँ, आज हम आयुर्वेदिक के अकॉर्डिंग ऐसी कुछ HABITS जानेंगे कि जिससे कि आप अपनी हेल्दी BODY को मेंटेन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मेरा नाम Dr. Nisha NNagpal है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे ही मैं इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाती रहती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम अगर हम ayurveda के अकॉर्डिंग बात करें तो ये हमारी जो दादी, जो हमारी नानी हैं, वो हमको ऐसे छोटे-छोटे नुस्खे बताती हैं, बताती रहती हैं, मगर हम मानते नहीं हैं उन नुस्खों को। तो आज हम जो है उनकी नुस्खों के बारे में भी जानेंगे और लॉजिक भी उसकी मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगी। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब भी हम बैठे खाना खाने के लिए तो क्रॉस लेग पोजीशन में बैठे, आलती पालती की पोजीशन पे, चौकड़ी, अ, जिसको बोलते हैं चौकड़ी मार के बैठना, तो ऐसी पोजीशन में बैठ के खाना खाइए। तो देखिए ऐसी पोजीशन में बैठ के खाना खाने से क्या होता है, एक तो हमारा BODY का जो पोस्चर है वो मेंटेन रहता है, इम्प्रूव होता है, हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो हमारा बूस्टअप होता है और हमारी फ्लेक्सिबिलिटी भी इंक्रीज़ होती है। हमारी जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, हमारा जो पाचन तंत्र है वो भी इम्प्रूव होता है। कई लोगों को खाना खाने के बाद जो होता है वो पेट में एसिडिटी और गैस की प्रॉब्लम रहती है। और दूसरा पेट फूलना कि लाइक ब्लोटिंग होना, मतलब कि खाना खाने के बाद पेट फूल सा गया है, तो ये सारी जो चीज़ें होती है वो रिड्यूस होती है अगर हम क्रॉस लेग पोजीशन में, आलती पालती वाली पोजीशन में बैठ के जो है खाना खाएं। और हो सके तो ज़मीन पे बैठ के जो है खाना खाइए, बाहर नहीं हो सकता है बट जब भी आप घर पर हो तो कोशिश करिए कि ऐसी पोजीशन में बैठ के खाना खाइए। दूसरी, तो देखिए पहले के ज़माने के जो लोग थे हमारे, वो हमारे मिट्टी के बर्तनों में खाना बनाते थे। तो मिट्टी के बर्तनों में खाना क्यों बनाते थे, इसमें क्यों? क्योंकि जो हमारा मिट्टी का बर्तन होता है उसका नेचर होता है अल्कलाइन, और जो हमारा, अ, जब हम खाना बनाते हैं उसके अंदर मिर्च मसाले डालते हैं उसके अंदर, तो वो एसिडिक नेचर का हो जाता है। मिट्टी के बर्तन में खाना बनाने से वो बैलेंस हो जाता है और उसमें कई एडिशनल ऐसे मिनरल्स मिल जाते हैं हमारे खाने में जो हमारी BODY को, हमारे माइंड को हेल्दी करने में बहुत ही, अ, फ़ायदेमंद होता है। तो अब आप ज़रूर, अगर आपके पास नहीं है तो ज़रूर जाए और एक मिट्टी का बर्तन खरीद के लाएं और खाना उसमें बना के तो देखें। तीसरी, जो हमारी BODY होती है उसका भी अपना एक बायोलॉजिकल क्लॉक होता है। तो जैसे ही शाम ढलती है तो हमारी जो BODY का मेटाबॉलिज्म है, जो पाचन शक्ति है, वो भी धीरे-धीरे कम हो जाती है।
तो हो सके तो जो रात का खाना है वो सनसेट से पहले खा लीजिए या फिर सात या आठ बजे तक खाना आप खा लीजिए। सूर्यास्त हो जाता है तो हमारी जो पाचन शक्ति है वो भी कम हो जाती है। अगर हम उसके बाद खाना खाते हैं और जनरली लोग जो है वो डिनर हैवी कर लेते हैं तो जो हमारा पाचन तंत्र है वो उसका जो है वो पचाने की शक्ति अब कम हो गई है, तो वो धीरे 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 वर्क करेगा। तो हम उसके अंदर हैवी डिनर डाल देंगे तो वो धीरे धीरे उसको जो है डाइजेस्ट करेगा। बट फिर क्या होता है कि फिर सोने का समय भी हो जाता है। फिर जब खाने और सोने के समय के बीच में अंतर नहीं होता, आप तो सो जाते हैं मगर जो हमारी अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम है वो वर्क करता रहेगा, क्योंकि उसको तो वो खाना पचाना है। तो इससे क्या होगा कि जो इतनी सारी प्रॉब्लम्स हो जाती है, गैस बनना, एसिडिटी बनना, पेट फूलना, पेट दर्द रहना, तो ये सारी प्रॉब्लम्स जो है वो हो जाती है। तो ऐसा करें कि जो है जो सात या आठ बजे से पहले खाना खा ले, सनसेट से पहले खाना खा लीजिए और लाइट ही डिनर रखिए। तो इससे क्या होगा कि आपकी जो बॉडी को भी रिलैक्स हो जाएगी, आपकी बॉडी को भी रेस्ट मिलेगा, ब्रेकफास्ट से पहले जो आपकी बॉडी भी रेस्ट हो जाएगी। चौथी कि सुबह सुबह जब आप उठते हैं तो चार से पाँच ग्लास पानी पिए, हो सके तो थोड़ा सा गर्म कर लीजिए, कोसा पानी, गुनगुना पानी पिए। इससे क्या होता है, हमारी बॉडी के अंदर जितने भी जो टॉक्सिन्स है वो सारे फ्लश आउट हो जाएंगे और जो है आपको फ्रेश होने में भी ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। धीरे धीरे ही इसकी आदत बनती है, चार पाँच ग्लास एकदम से नहीं पिए जाते, कोशिश करिए दो से स्टार्ट करिए, फिर धीरे धीरे जो है आप इसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो आपने ये लाइन सुनी होगी या नहीं सुनी तो मैं आपको बताती हूँ, drink your food and eat your water. अब ये क्या है तो इसको समझते हैं। देखिए, ड्रिंक your food मतलब कि आप अपने खाने को इतना चबाएं कि वो लिक्विड बन जाए, जूस की तरह बन जाए, पानी की तरह बन जाए, इतना उसको चबा चबा के आप खाना खाइए। ईट योर वाटर मतलब कि पानी को सिप सिप करके पिए, पानी को एक बारी में गटकना नहीं है, पानी को सिप सिप करके आप पिए। लास्ट हम बात करते हैं, जब भी आप सुबह उठे अपनी आंखों में कम से कम 20 से 30 बारी जो है पानी के छिट्टे मारिए। तो आज की टिप्स तो बस इतनी ही थी। अगर आपको कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन पूछना हो तो कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। And thank you so much for watching.